नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shyam class study में। आज के वीडियो में लेकर के आया हूँ यूपी पुलिस एग्जाम में आने वाले जीके जीएस के सैंतीस महत्वपूर्ण प्रश्न जो आने वाली यूपी पुलिस परीक्षा में आपको देखने को मिलेंगे। आशा नहीं, आपसे पूरी उम्मीद है कि आप इस पूरे मन से अपने इस प्रैक्टिस सेट को पूरा लगाएं। इस प्रैक्टिस सेट को पूरा करने के बाद आप अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करेंगे और इस वीडियो को आप अपने ग्रुप के हर अभ्यर्थी तक पहुंचा देंगे जो यूपी पुलिस एग्जाम की तैयारी कर रहा है। इस प्रैक्टिस सेट को पूरा करने के बाद आप अपना स्कोर जरूर बताएंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपने सैंतीस प्रश्नों का महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट। तो पहला क्वेश्चन है आपके सामने हो जाएगा, अमेरिका के राष्ट्रपति अधिकतम कितनी बार राष्ट्रपति बन सकते हैं? तो कितने बार बन सकते हैं? तो ये बन सकते हैं अधिकतम दो बार। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वित्त आयोग की स्थापना कौन करता है? तो जो वित्त आयोग बनता है तो इसकी स्थापना करता है राष्ट्रपति। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, संसद के सदस्यों का वेतन देने का निर्णय कौन लेता है? तो इनके जो वेतन का निर्णय देने का लेता है वो लेता है संसद। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस अनुसूची में तीनों सूची, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची का वर्णन मिलता है? तो किस अनुसूची में मिलता है ये आपको बताना है। तो जिसका वर्णन मिलता है वो मिलता है सातवीं अनुसूची में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारतीय दलहन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो भारतीय दलहन अनुसंधान केंद्र है वो स्थित है कानपुर में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत में सबसे अधिक रेशम उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? यानी रेशम सबसे अधिक किस राज्य में होता है? तो ये होता है सबसे अधिक कर्नाटक राज्य में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में उगाई जाने वाली अधिकतर कॉफ़ी की किस्म किस किस्म की है? तो सबसे अधिक किस किस्म की कॉफ़ी उगाई जाती है भारत में? तो यह उगाई जाती है अरेबिका किस्म। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो जो नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य है वो किस राज्य में, ये आपको बताना है। तो यह है हमारा गुजरात राज्य में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अकबर के समय मुगलों के प्रधानमंत्री को क्या कहा जाता था? तो क्या कहा जाता था ये आपको बताना है।
तो यह कहा जाता था वकील। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जहांगीर की रुचि सबसे अधिक किस कला में थी? तो जहांगीर की रुचि सबसे अधिक वो थी चित्रकला में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस राज्य ने सबसे पहले त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली को अपनाया था? नहीं तो किस राज्य में त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली अपनाया? तो कहाँ पर अपनाया? ये अपनाया था राजस्थान में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना सर्वप्रथम किसने की? तो भारत में जो न्यायिक संगठन इसकी स्थापना सर्वप्रथम की थी वो की थी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रुद्र सागर झील किस राज्य में स्थित है? यानी रुद्र सागर झील है वो किस राज्य में, ये आपको बताना है। तो यह है हमारे मध्य प्रदेश में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाए। अगला क्वेश्चन है, शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो इस क्वेश्चन बताना है कि आपके जो शिवाजी हैं इनके आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो इनके आध्यात्मिक गुरु थे Guru Ramdas. Option number A इसका राइट आंसर हो जाए। अगला क्वेश्चन है, शुद्धि आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो शुद्धि आंदोलन के प्रवर्तक थे Dayanand Saraswati. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसी न्यायिक सॉरी किसी न्यायाधीश को एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में स्थानांतरित करने का अधिकार किसके पास है? तो किसके पास है यह अधिकार, ये आपको बताना है। तो यह अधिकार है राष्ट्रपति के पास। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, लघु संविधान किस संविधान संशोधन अधिनियम को कहा जाता है? तो यह कहा जाता है बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, किस राज्य की विधान परिषद में कितने सदस्य विधानसभा से चुने जाते हैं? तो कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो ये चुने जाते हैं एक बटा तीन सदस्य। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा किस सूची का विषय है? तो जो शिक्षा है वो किस सूची का विषय है? तो यह शिक्षा जो है वो समवर्ती सूची का विषय है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निर्वाचन आयोग के कुल सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो निर्वाचन आयोग में सदस्यों की संख्या होती है वो होती है तीन। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध किस राज्य से है? दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध किस राज्य से है? तो इसका संबंध है सॉरी किस सुधार से है ये आपको बताना है, राज्य से नहीं, सॉरी सुधार से। तो इसका संबंध है वो निर्वाचन सुधार से, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बाबर किस चीज़ का बड़ा शौकीन था? तो बाबर शौकीन था, वो शौकीन था बागों को लगाने का, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शेर शाह ने कालिंजर पर अपना अंतिम आक्रमण कब किया था? तो कब किया था शेर शाह ने? तो ये किया था 1545 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, माल माल प्रवाह परियोजना किस राज्य में है? तो माल प्रवाह परियोजना है वो है हमारे कर्नाटक राज्य में, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बेमनाथ झील किस राज्य में है? तो बेमनाथ झील वो कहाँ पर है? तो बेमनाथ झील वो केरल राज्य में, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कोयना बांध किस राज्य में है? तो कोयना बांध वो रहा है महाराष्ट्र राज्य में, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, तिरुचिरापल्ली शहर किस नदी के तट पर स्थित है? तो तिरुचिरापल्ली जो शहर है वो किस नदी पर है? तो ये है कावेरी नदी पर, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाए। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि तिरुचिरापल्ली है वो किस राज्य में है। अगला क्वेश्चन है अट्ठाईसवां, कबीर किसके समकालीन थे? तो कबीर किसके समकालीन थे? तो ये समकालीन थे सिकंदर लोदी के, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भक्त कवियों में वह कवि कौन है जिन्होंने मूर्ति पूजा का विरोध नहीं किया? तो किसने विरोध नहीं किया? तो ये विरोध नहीं किया था चैतन्य, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अन्नपूर्णा योजना का शुभारंभ कब किया गया? तो अन्नपूर्णा योजना का शुभारंभ किया गया था, वो शुभारंभ किया गया था सन 2000 में, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किस सुल्तान ने धर्म को राजनीति से अलग रखा? तो किसने रखा था राजनीति से अलग धर्म को? तो ये रखा था अलाउद्दीन खिलजी ने, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत का पहला अफगान शासक कौन था? तो दिल्ली सल्तनत का पहला अफगान शासक कौन था? तो ये अफगान शासक था बहलोल लोदी, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, सिकंदर लोदी के मकबरे का निर्माण किसने करवाया था? तो सिकंदर लोदी का जो मकबरा है इसका निर्माण किसने करवाया था? तो इसका निर्माण करवाया था इब्राहिम लोदी ने, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तेनालीराम किसके दरबार में थे? तो तेनालीराम किसके दरबार में थे? तो यह दरबार में थे कृष्णदेव राय की दरबार में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश कितना होता है? तो दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश होता है, वो अक्षांश होता है नब्बे डिग्री। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, टेस्ट क्रिकेट खेलने वाले प्रथम भारतीय कौन हैं? तो टेस्ट खेलने वाले प्रथम भारतीय हैं वो भारतीय हमारे हैं K S Ranjit Singh. Option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ओबरा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ओबरा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यह प्रसिद्ध है थर्मल पावर स्टेशन के लिए। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो और आपने इस पूरे मन से इस प्रैक्टिस सेट को लगाया तो आप अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें कि मैंने इस प्रैक्टिस सेट में इतने प्रश्न सही किए हैं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद प्यारे साथियों।